यूट्यूब पे हो जाएगा ना अपलोड आज का तो?
बिल्कुल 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 जाएगा।
दो मिनट
हाँ बैठो।
मार्कर चाहिए मार्कर
नहीं नहीं मार्केट नहीं। हाँ। आप कहाँ जा रहे हो गुरुजी? आप तो बैठो।
बैठा
आप ही तो बैठो। ठीक है। देखिए, जैसे अभी राधेश्याम कह रहा था कि सर तैयारी कैसे करें तो सबसे पहले तो आप सबका NM Classes में हार्दिक स्वागत और स्पेशली उजाला सर का बहुत बहुत स्वागत जो हमारे साथ NM Classes में जुड़े। तो सबसे पहले तो इनके लिए एक शानदार क्लैपिंग हो जाए। जितना मैं अभी छः आठ महीने से जब से मैं जुड़ा उजाला सर से तो सबसे अच्छी विशेषता मैंने इनकी देखी अपने काम के प्रति समर्पण। बहुत बड़ी बात होती है कि जिसकी परसों शादी हो और वो आज क्लास लेने आ जाए, ये कोई छोटा मोटा काम नहीं होता। नए यूथ के लिए बहुत बड़ी बात होती है। तो स्पेशली पाँच छः महीने में जो मैंने इनका देखा तरीका, रात रात लगे रहना स्टूडेंट्स के साथ, पूरा ध्यान रखना, इतने ढेर इकट्ठे कर लेना, तो देखो अल्टीमेट टीचर, इसमें कोई दो राय नहीं है, मतलब शानदार। मुझे इस फील्ड में 2004 से मैं पढ़ा रहा हूँ। तो देखो सबसे बड़ी बात क्या है सिलेक्शन में, दो चीजें हैं। पहली बात तो आप इस साल जो पेपर हुआ उसका एनालिसिस करो, नॉट ईजी, उसमें 40% बनना, 40% बनना ईजी नहीं है। तो दो चीजें निकल के आई। पहली चीज क्या, आपको टीचर पर विश्वास करना है। दूसरी चीज क्या, आपको बहुत मेहनत करनी है, क्योंकि पूरी मैथ्स के अंदर सारा खेल प्रैक्टिस का है। हमारे स्कूल में भी कई बार सेंटर आता है तो मैं देखता हूँ ये क्या हो रहा है, बच्चों से क्वेश्चन नहीं हो पाते। क्यों नहीं हो पाते? क्योंकि प्रैक्टिस नहीं है। तो सबसे बड़ी जो चीज है वो ये है, आपको एग्जाम्स में प्रैक्टिस करनी है। स्पेशली स्पेशली जैसे उजाला सर ने प्लानिंग की है कि हम 110 पेपर आपके अरेंज करेंगे सर, एक, 111 पेपर, और उसके अंदर और उसमें बढ़ सकते हैं।
ग्यारह। अभी भी ग्यारह और बढ़ भी सकते हैं
उसमें सर ने बाकायदा पूरा एक शेड्यूल बना दिया। वो बात अलग है कि सर थोड़ा सा मैरिज में बिजी थे, इसके कारण हम उसको नहीं डाल पाए। तो सर ने पूरा की पूरा 111 पेपर का शेड्यूल बनाया। तो सबसे बड़ी चीज एक ही है, आपको क्या, जो पढ़ा आपने, जो आपने पढ़ा उसको संडे की संडे टेस्ट देने। जितने आप मैक्सिमम टेस्ट देंगे उतना ज्यादा आपका सिलेक्शन होगा। स्पेशली जैसे मेरा तो साइंस फील्ड है, मैं मैथ्स नहीं पढ़ाता, मैं साइंस पढ़ाता हूँ, लेकिन साइंस में जैसे बच्चे हैं, एक आपको कोर्स का थोड़ा सा सिनेरियो ये भी देखना है पेपर का एनालिसिस करके कि टीचिंग मेथड जो है 20 क्वेश्चन, उनका भी बहुत बड़ा रोल है। ऐसा कौन सा टॉपिक है जिसको इजीली मैं कर सकता हूं और ऐसे कौन से टॉपिक हैं जिनको इजीली मैं नहीं कर सकता। जैसे हमारे साइंस के अंदर ही देखो, साइंस में कोई बच्चा ये कहता है कि साहब मैं फिजिक्स कर लूं, तो मैं कहता हूं लाला चार महीने में तो तू चार चैप्टर कर रहा है रीट के, तो तू क्या चालीस चैप्टर चार महीने में कर लेगा क्या फिजिक्स के? असंभव है। अब वो कैसे नंबर प्राप्त करे? तो उसके लिए एक ही तरीका है कि वो केमिस्ट्री को स्ट्रॉन्ग कर ले। एक ही तरीका है कि वो टीचिंग मेथड को स्ट्रॉन्ग कर ले। एक ही तरीका है वो बायोलॉजी को स्ट्रॉन्ग कर ले। आपको पूरा की पूरा एक, पूरा की पूरी अभी से भूमिका बना के रखनी पड़ेगी। क्योंकि 2018 में क्या हुआ था, गवर्नमेंट ने जब लास्ट गवर्नमेंट थी तो उन्होंने मई के अंदर वैकेंसी निकाल दी थी और अक्टूबर में उसका एग्ज़ाम ले लिया था। तो आपको दोनों तरह से प्रिपेयर होकर रखना है। यह भी हो सकता है कि मई में भर्ती आ जाए और अक्टूबर में भी एग्ज़ाम हो जाए, और यह भी प्रिपरेशन हो सकती है कि मई में आके एग्ज़ाम अगली साल जनवरी में भी चले जाए। तो दोनों चीजें में आपको सबसे बड़ी बात आपको अपने धैर्य, पेशेंस और हार्ड वर्क, बस यही है। सबसे आसान काम होता है सरकारी नौकरी लेना। वो बात अलग है कि जब आप एक बार थोड़ा सा रिदम में आ जाएँगे तब आपको लगेगा कि बहुत ईजी खेल, ज़्यादा टफ है ही नहीं। और एक ही टारगेट रख लो कि हमें अगर सेकंड ग्रेड में लगना है तो सेकंड ग्रेड में ही लगना है, फिर इधर उधर की दूसरी एग्जाम तब तक नहीं करनी जब तक ये क्रैक नहीं कर देना, ठीक है। और आराम से बिंदास होकर पढ़े, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, इस संस्था में कहीं कोई दिक्कत नहीं है, बस सर पर विश्वास करें और बहुत अच्छे से मेहनत करें, बस इतना ही है, ठीक है। और एक थोड़ा सा यह है कि मैं आज शाम से साइंस का बैच स्टार्ट कर रहा हूँ, शाम को पाँच बजे से, तो कोई भी आपके मिलने वाले हो तो आप उनको जरूर रिकमेंड करें। शाम को पाँच बजे से साइंस का आज से बैच स्टार्ट होगा, ठीक है। थैंक यू आज के लिए एक बार सर। <laughs> हाँ? हाँ आप ले लो,
मिठाई आपको कल खिलाएँगे सभी को। आप थोड़ा सा कर लीजिए।
कल खिलाएँगे आपको मिठाई, ठीक है।
कल नौ बजे मिलते हैं ना?
ठीक है।
ठीक है सर।